तो फेंट्स आज हम चले आए बनाश ट्रीप का सेकेंड पार्ट लेकर के जहां आज हम पूरे बनाशी का साइट सीन करने जा रहे हैं तो चलिए चलते हैं और हाँ अगर आपने अभी तक हमारे बनाशी ट्रीप का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आपको वीडियो का लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहां पर चकर करके आप चकाउट जो कर सकते हैं तो फ्रेंट्स हम गदोलिया चौराज से निकल के अब हम जा रहे कुछ साइट सीन करने तो यह भाईया जी आपको बताएंगे कौन-कौन सी जगह हम जाने वाले आगी तो आपने जान लिया है तो इंका नंबर हम वैसे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे देंगे तो आप वहां पर जाके चकाउट कर सकते हैं और इनको डायक्ली आप वाल कर सकते हैं चलिए आगे सलते हैं तो सबसे पहले हम लेतारा के मंदिर में आ गए यहां पर हमने कबीर जी का दर्शन किया और सामने जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत हिभाब वे मंदिर है और थोड़ा सा आगे जाने के बाद हमें मंदिर का गेट दिखा जहां से हमें इंट्री करना था बट फिलाल कंस्र तो यही वो जगह जहां पर इनकी समाधी बैठाई गई है और फिर हमने कबीर जी का दर्शन किया बहुत ही सुंदर मुर्ती है फिलाल अभी कॉंस्रक्शन के करन यहां नीचे बैठाई गई है और उनका दर्शन करने के बाद हमें प्रशाद वगरा लिया और वहां से निकलने बाद हम लोग चले आए हैं यहां पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छी अच्छी हाथ से बनी हुई काफी चीज़े हैं सॉल्स वगरा सबकुछ आपको मिल जाएगी और वहां से हम निकल प म्रैक है तो फेरेंड सार्नात में आपको घूमने क्लिए कर जगाएं मिल जाएंगी जिसमें कि सारंगरात मंदिर है यहां के बहुत टेम्पल हुए है यहां का तिपपद टेम्पल और यहां का इस्टॉपजो की पूरे भारत मर्स में बहुत ही प्रशित है वैसे हमने साना सीरीस का पूरा आईक अलग सब वीडियो बना के रखा हुआ है उस वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी साथी साथ आप उपर आई बटन से भी इस वीडियो को चेकाउट कर सकते हैं साथान वरा आपको रिद्सक्रिपन TØ कर सकते हैं सारनाग से बहां निकलते हैं, हमने दिखा यहाँ पर हाथ से बनाए हुई कई चीजे रखीूई ती जैसा कि आप देख सकते हैं, बहुत यह अची थी हाथ से बनाए हुई चीजियों है. उसके बद्सक्ति हम चले आएं सारनाग से हैंनलों मिड्श्ट्री में जो कि रास्ते के थिक उल्डे तरफ है यहां पर हमने देखा कि हाथ से बने वी कई बड़ी में साडिया थी जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें मैंने कई वेराइटी वगरा भी देखी सब कुछ हाथ से बनाएगे जिसको बनाने में करीब 2-3 मैने के समय लगता है इसके अलाबा यहां पर आपको कई और चीजयों मिल जाएगी जो कि सब कुछ हाथ से बने हुई है आप यहां पर आराम से बैट सकते हैं देख सकते हैं चूज कर सकते हैं जो आपको पसंदो आप लीजे एंड उसके बाद हम अंदर की और गए है अंदर जाने के बद हमने देखा बहुत ही अच्छी अच्छी लेडी सूट्स वगरा फिर सट के पीस वगरा सब कुछ आपको मिल जाएंगी आप यहां पर एक बट जबूर देख सकते हैं वहां से निकल के हम चले हैं सारनाथ के एक्सेविटर प्लेस में जहां पर हमने देखा कि कोविट के कराण अभी इसे बंद किया गया था और यही वो जगह है जहां पर भगवान बुद्ध का असल मंदिर जो की स्टूप जी से कहा जाता है यहां अंदर में है जिसे असोग सम कमराट ने बनवाया था फिलाल कोविट के वएसे बंद होने के कराण मंदर नहीं जा सके आप जरूर जाकर एक बार जरूर देखेगा बहुत सुन्दर यह स्टूप वहाँ से थोड़ी दूर चलने के बाद हम चले आए सारंगनात मंदिर में जहां भगवान सीव संकर की दो सीवलिंग है तो चलिए हम आप सबको दिखाते हैं उपर यहां से हम उपर की ओर गया यहां आपने सभी देवी देपताओं का दर्शन किया और उसके बाद हम चले आए फाकवान सीव का दर्शन करने जहां पर आप देख सकते हैं नीचे दो सीवलिंग है जो कि बहुत ही सुन्दर लग रही थी देखने में और यहां से बाहर निकलते हैं हमें हनमान जी की मुर्ती भी दिख गई उनका हमने दर्शन किया वहां दर्शन करने के बद हमें नंदी जी की मुर्ती मिख देख वहां पर हमने उनका भी दर्शन किया तो फेंट शारंगनाथ मंदिर से होते हुए हम शारंगनाथ के तिपट टिम्पल में चले आएं वैसे तो इस टिम्पल का जितना भी देख रेक से लेकर सब कुछ मेंटेनेस से सारा की सारा तिपट गॉवर्मेंट ही करती है और इसके इलावा दलाई लामा जब भी भारत आते हैं तो यहां पर ही आके ठहरते हैं और यह वो जगह है जहां पर बहुत थर्म के लोग यहां पर आते हैं और पाइक्रमा करते हैं यहां पर अपना मानुकामना या फिर कोई भी इच्छा हो वो यहां पर आकर के मांगते हैं अपना मानुकामना यहां पर आते हैं और फिलाल जैसे कि आप सामने देख सकते हैं यही वो तिबत टिपल है जो कि अभी फिलाल कोईड के वैसे यही बंद है फ्रेंड्स वहां से निकलते हुए हम चले आप हम राम नगर फोट की हो तो वहां पर भी आने के बाद हम यही पता चला कि यह भी अभी कोविड के वैसे बंद है तो यहां पर भी अम अंदर नहीं जा सके आप आ करके जहूर जाईए अग अंदर मैं आपको फिलाल बाहर से ही थोड़ा सा दिखा देता हूँ तो फ्रेंड्स इस किले का निर्मा महाराजा बलवन सिंग ने कराया था जो की 1750 इसुई में हुआ था यह किला काशी में इस्तित है यानि तुलसी घर्ट के पास और इसी कारण से महाराजा बलवन सिंग को काशी नरेश भी कहते हैं और वहां से होते हुए हम सीधे चले आए बी एचियू चोकी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है और यहां से अंदर जाने के बाद हमने स्री विशोनात मंदिर में दर्शन भी किया तो चले हम आपको आगे दिखाते हैं वैसे यहां से मंदिर जाने हैं आपको करीब पास से दस मिनिट के समय लगया तो चले है फटटफट तो करीब पास से दस मिनिट चल के हम फाइनली स्री विश्वनात मंदिर के गेट पे आ गए हैं और यहां से बाम अंदर चल रहे हैं और वैसे हम आपको बता दे यह बहुत ही भव्य मंदिर है यहां की एक और और साती सद वानारशी की फेमस टूरीश इस्पॉर्ट मेंसे एक है तो थोड़ा सा दूर चलने पर हमें मंदिर का में गेट भी दिग गया है यहां से मंदर के ओर चलते हैं और जैसा कि आप देख पारें सामने यह मंदिर है जो की बहुत ही सुन्दर लग रही है अब चलिए अंदर चलते हैं और यह सामने मंदिर का कॉईडर है यह जो सामने आप देख पार यह पंच्पुक महादेव है वहाँ से थोड़ा आगे चलते ही हमने बज्ञंपली का दर्शन भी किया तो फेंड्स यहां से निकल कर हम सीधे चले गया है सेकंड फ्रोर में और यहां से उपर आने के बाद हमने पूरे मंदिर को अच्छे से घुमा बहुत ही अच्छी मंदिर थी मैं आपको आगे दिखाता हूँ और थोड़ा सा आगे जाने के बाद हमने रादा कृष्ण का मूर्ती भी देखा यहां भी दर्शन करने के बाद हम आगे की ओड़ चल दिये और वैशा मैं आपको बता दूँ यहां बहुत ही सांती है बहुत अच्छा लगता यहां ने में आप एक बार आकर के यहां पर जरू जाईएगा और थोड़ा सा आगे चलते ही हमें यहां पर शिर्विशुनाद जी की मुट्टी भी दिख गई यहां पर हमने दर्शन किया वैसे फोटोग्राफी यहां पर मना था इसलिए मैं आपको सही से नहीं देख आपा रहा हूं और यहां से दर्शन करने के बाद हम सीदे चले हैं संकर मुचन मंदिर की ओर यहां पर आने के बाद हमने हन्मान जी का दर्शन किया और फ्रेंड्स यहां पर कैमरा ना अलाउट होने के कारण हम आपको अंदर मंदिर नहीं दिखा पाएंगे तो आखर के आप एक बार जरूर अंदर जाईएगा साथी साथ अगर आप अपना मोबाइल या पर्स वगएरा कुछ रखना चाहते हैं तो आप यहां लॉकर में जमा कर सकते हैं क्योंकि अंदर अलाउट नहीं है तो फ्रेंट्स अंकट मोचन मंदीर का दर्शन करने के बद हम सीधे चले आएं तुलसी मानस मंदीर की ओर इसे स्री सत्नराय तुलसी मानस मंदीर भी कहा जाता है तो चलिए यहां से अंदर की ओर चलते हैं तो फ्रेंट्स अंदर जाने के पद हमने देखा कि अंदर बहुती बहुती सुन्दर मंदिर थी और यहां भी बहुत सांती थी तो चली हम आगे की ओड़ चलते थोड़ा थोड़ा सा आगया आएने के बाद हमने देखा यहाँ पर भगवान राम सीधा की मुर्ती रखी हुई थी यहाँ पर हमने उनका दर्शन किया जैसा कि आप देख सकते हैं तो फ्रेंट्स दर्सन करने के बाद हम सीधे यहां से बाहर निकल आएं और यहां पर हमने थोड़ा आसपास देखा बहुत ही सुन्दर लगा हमें तो फ्रेंट्स वहां से निकल कर हम सीधे चले हैं दुर्गामता की मंदिर में पर कोविट के वाद से बंद होने के कारण हम यहां भी ना जा पाएं तो आप आ करके एक बड़ जरू जाएगा तो हो गई थी साम अब हम सीधे चले हैं असी घाट में क्योंकि साम के समय असी घाट का नजारा बहुत ही खुबसूरत होता है जैसा कि आप देख सकते आगे तो चली आप अंदर की ओर चलते हैं और अंदर आने के बाद हमने देखा कई मंदीरे सामने जो हमारे थी अब फिर वहां से हम सीधे घाट की ओर गए पीछे देख सकते हैं असी घाट तो चलिए इसकी व्यू देखते हैं बहुत ही घुप्सूरत व्यू है थोड़ा आगे की दरफ चलते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह बहुत ही प्रशीद है यहां से आप नौका के लिए बुकिंग कर सकते हैं यहां पर कई नौका हैं आप देख सकते हैं साथी साथ यहां पर क्रूज भी चलती है छोटी छोटी यह जिसे आप देख रहे हैं तो फ्रेंड्स बनाजी ट्रीट में असी घाट हमारा आखरी स्पॉट था अब हम यहां से निकल कर सीधे चल चलेंगे गुदोलिया चो रहा जहां पर भईया जीन हमें छोड़ा यहां से अब हम सीधे चल चलेंगे दस उसमें घाट की और क्योंकि साम के बजगेंच है और समय हो चला है गंगा आर्ती का तो चलिए सीधे चलता है अब हम आर्ती देखने के लिए घाट पहुचने बाद हमने देखा कि आर्ती सुरू हो चकी थी और हमने वहां से फिर एक नाव ले लिया क्योंकि वारानशी का अगर आर्ती देखना चाते है तो आपको नाव जरूर लेना चाहिए क्योंकि नाव सही आपको पूरे नजदीक से आपको देख जाएगा आर् है और आर्ती होने तक हम यहां पर ही रुक करके आपको पूरा आर्ती दिखाने वाले हैं तो वारानशी आ करके यहां का आर्ती जरूर देखिएगा तो फिर्ण्स बनारस में अब हो गई है सुबा अगले तिन और अभी हम फिलाल है अपने होटल के टेरिस में मिन्स छट पे और पूरा बनारस अगर आप यहां से देखे तो बहुत ही खुबसूरत लगती है मैं आपको दिखा ता हूँ चार ओर यहां से पूरी आपको बनारस दिख रही होगी फिर वहां से निकल के हम सीधे चले हैं इस्टेशन की और और सामने हमारे देख सकते हैं इस्टेशन है बनारस्टी का तो फ्रेंड्स बनारस की ट्रीप को अब हम लोग कंप्लीट करते हुए चलते हैं अपने नए ट्रीप के तरफ जो की है हमारी जैपूर की ट्रीप तो चलिए अब हम आगे स्टेशन की तरफ चलते हैं वैसे अंदर जाने के बाद हमने देखा बनारस्टी का स्टेशन काफी नीट एंड क्लीन है तो चलिए हम आपको एक बड़ दिखा देते हैं और यहां आने के बाद आपको वेटिंग हॉल की सुबिदा वेगरा सब कुछ आपको एविलेबल मिल जाएगी साथी कैंटीन वेगरा भी अंदर है तो अगर आपको ज़रूरत हो तो खाना वगएरा पैक करा सकते हैं फ्रेंट्स जापूर जाने के अपनी ट्रेन की टाइमिंग हो गई है और हम जाने वाले हैं बनारस्टे मरुधर एक्सपेसे यह मारी ट्रेन लग चुकी है तो बनारस्टे अगर आप जापूर जाना चाते हैं तो आपको यहां से मरुधर एक्सपेस मिलेगी जो की छोटी है चाहर बच्पे 25 मिलेटे तो चलिए तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी बनारस्टे ट्रिप का यह वीडियो पसंद आईए तो इसको ज़रूर लाइक कीजेगा और साथी साथ अगर आप हमा ऐसा जैपूर गूमना चाते हैं तो उस वीडियो का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और उपर आई बटन में दे रखा है वहां जाके आप जो चेक आउट कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं जैपूर गूमने